प्यारे दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपको भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास का पांचवा चैप्टर पढ़ा रहा हूं ncert बुक से, जिसका नाम है ग्रामीण विकास, जिसके पहले तीन पार्ट में आपको पढ़ा चुका हूं। और आज मैं आपको चौथे पार्ट में ये बताऊंगा कि विपणन प्रणाली को सुधारने के लिए सरकार द्वारा उठाए गए कदम और बाकी के सारे जो छोटे मोटे टॉपिक है उन्हें भी कवर करूंगा। और आज के इस वीडियो के बाद आपका ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों, हम टीआर जैन बुक के हिसाब से 6 चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप ये सारे के सारे पार्ट सीक्वेंस में देखना चाहते हैं सीरीज को, और समष्टि अर्थशास्त्र और व्यष्टि अर्थशास्त्र की सीरीज को भी देखना चाहते हैं, तो आई बटन, डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को जरूर चेक करें। आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी वहाँ पे मिलेंगे, न्यूमेरिकल्स भी मिलेंगे। तो चलिए फाइनली अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर ये कृषि प्रणाली, विपणन प्रणाली क्या होती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कृषि का मतलब होता है किसी खास किस्म के पौधे को बहुत बड़े क्षेत्र में उगाने को हम कृषि कहते हैं। और कृषि में जब फसल पकने के बाद उसके संग्रहण, उसके प्रसंस्करण यानी थ्रेसिंग, या फिर उसकी पैकेजिंग, उसकी स्टोरिंग यानी उसके संग्रहण से, उसकी बिक्री से जितनी भी एक्टिविटी आती है, यानी फसल के पकने के बाद से लेकर उसके संग्रहण यानी उसके कलेक्शन से लेकर उसकी सेलिंग तक जितनी भी एक्टिविटी होती है उसे हम कृषि विपणन कहते हैं। और ये किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में ये जो सिस्टम होता है, ये जो मैकेनिज्म होता है, उसे हम मार्केटिंग प्रणाली यानी विपणन प्रणाली कहते हैं दोस्तों। तो कुल मिला के कि जो एक देश के कृषि विपणन के बारे में जानकारी दें हमें, उसे आप कृषि विपणन प्रणाली समझ सकते हैं दोस्तों। मार्केटिंग सिस्टम आप अगर इंग्लिश में कहें तो कृषि विपणन को सुधारने के लिए जो सरकार है, यानी जो भारत की केंद्र सरकार हो या भारत की राज्य सरकारें हो, उनके द्वारा, या फिर भारत की ग्रामीण सरकारें हो या निगम इकाई हो, उनके द्वारा कौन कौन से महत्वपूर्ण कदम उठाए गए हैं, इनकी चर्चा हम आज के वीडियो में बहुत ही अच्छी तरीके से करते हैं। तो सबसे पहले कि नियमित मंडियों की स्थापना की गई, नियमित मंडियों की स्थापना की गई सरकार के द्वारा। देखिए, अनियमित मंडियों की संख्या बहुत सारी है, बट सरकार धीरे धीरे नियमित मंडियों की भी व्यवस्था करती जा रही है। और अभी आपने सुना होगा कि जो नए कृषि कानून आए हैं, वर्तमान समय की बात कर रहे हैं कि मंडियां ही नहीं रहेंगी, कि अब किसान कहीं पे भी अपना क्या कर सकता है, फसल को बेच सकता है। तो देखिए, वैसे तो सरकार ने नियमित मंडियां बनाई थी, तो वर्तमान स्थिति की तो आप बात कर सकते हैं, देखते हैं कि वो नियम पास होते हैं या नहीं होते हैं। वैसे पास तो हो गए, बट किसानों ने विद्रोह कर रखा है, यानी आंदोलन कर रखा है। तो नियमित मंडियों की स्थापना करके सरकार द्वारा कृषि विपणन को सुधारने का प्रयास किया गया, जिससे ग्रामीण विकास हो। कृषि का विकास होगा तो दोस्तों ग्रामीण विकास होगा, और ग्रामीण विकास होगा तो संपूर्ण भारत का विकास होगा। क्योंकि भारत एक ग्रामीण देश है। ग्रामीण, जब तक बिना गांव का आर्थिक विकास किए भारत कभी भी आर्थिक विकास के उद्देश्य की प्राप्ति नहीं कर सकता। और ग्रामीण विकास को प्राप्त करने के लिए उसे कृषि का विकास करना पड़ेगा, और कृषि का विकास करने के लिए दोस्तों उसे विपणन प्रणाली जो है, यानी फसल के संग्रह से लेकर उसकी बिक्री तक की जो भी प्रोसेस है, जो भी प्रक्रिया है, उसे बहुत ही अच्छा बनाना पड़ेगा, जिससे कृषि एक लाभप्रद आर्थिक क्रिया बन जाए और किसानों का विकास हो, यानी कृषि का विकास हो, यानी संपूर्ण भारत का विकास हो। इसी के लिए भारत सरकार के द्वारा नियमित मंडियों की स्थापना की गई। मेरी बात आप समझ रहे हैं कि ये सरकार के द्वारा नियमित मंडियों की स्थापना क्यों की गई, ये मैंने आपको समझा दिया। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, कि जो कृषि उत्पादों के संग्रहण के लिए भंडार गृह की सुविधाओं का प्रावधान करना, यानी जो ऐसी फसलें होती हैं जो जल्दी खराब हो जाती है, जैसे कि टमाटर, ठीक है दोस्तों, जैसे कि टमाटर हो गई या कोई भी ऐसी फसल हो गई जो जल्दी खराब हो जाती है, तो भारत सरकार के द्वारा देश के कई सारे जिलों में, कई सारे गांवों में कूलिंग फैसिलिटीज दे रखी है कि आप वहां पे जाके रियायती दरों पे अपनी फसल को क्या कर सकते हैं, उसका संग्रहण कर सकते हैं, जिससे फसल खराब होने से बच जाती है। मेरी बात समझ आ रही है? और अच्छे दाम मिलने पे एक किसान अपनी फसल को बेच देता है, जिससे उसका उसका आर्थिक विकास होता है दोस्तों। आर्थिक विकास होगा तो ही उसका सामाजिक विकास होगा, तो ही उसका राजनीतिक विकास होगा। तो वो देश की महत्वपूर्ण आर्थिक गतिविधियों में क्या कर पाएगा दोस्तों, अपना योगदान दे पाएगा। तो इसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए भारत सरकार की केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकारों के द्वारा पहले नियमित मंडियों की स्थापना की गई और फिर किसानों के लिए और कृषि उत्पादों के लिए स्टोरेज की सुविधाएं उपलब्ध कराने की प्रयत्न किया जा रहा है। इसके बाद मानक बाट या नाप तोल की अनिवार्यता, यानी आप जानते हैं कि पहले जो तोलने की प्रक्रिया होती थी वो अलग अलग स्थानों पे अलग अलग होती थी, बट एक अब स्टैंडर्ड यूनिट चलता है, जैसे कि किलोग्राम, जैसे कि केजी जो है, अगर हमें किसी गेहूं को तोलना है तो हम ग्राम में तोल देंगे, केजी में तोलेंगे और केजी सभी जगहों पे समान होगा। तो अनिवार्यता कर दी है। अब कोई व्यक्ति ये नहीं कह सकता नहीं भाई हम तो केजी में नहीं, हम तो वैसे तोलेंगे, हम तो अलग तरीके से तोलेंगे, तो ऐसा नहीं है। उसके अगेंस्ट क्या की जा सकती है, कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, क्योंकि भारत सरकार द्वारा ये नियम बनाया गया है जिससे किसानों को उनकी फसलों का उचित मूल्य मिल सके और उचित मात्रा के बदले में उतना ही उसे दाम मिल सके। मेरी बात समझ आ रही है, जिससे कृषि का विकास हो। रियायती यातायात की व्यवस्था, यानी जो गरीब किसान हैं, जो मंझले किसान हैं या जो छोटे किसान हैं या जो सीमांत किसान हैं, जो एक बीघा वाले या एक एकड़ वाले किसान हैं, उनके लिए रियायती यातायात की सुविधा, यानी ट्रकों में रियायती या ट्रेन में रियायती दरों पे उनको परिवहन सुविधाएं दी जाती है ताकि उनको उनकी फसल का उचित दाम मिल सके और उनका आर्थिक विकास हो सके। मेरे दोस्तों, इसके बाद अगर हम बात करें कि कृषि व संबंध वस्तुओं की श्रेणी विभाजन एवं मानकीकरण की व्यवस्था, यानी आप जानते हैं कि ये जो कृषि है, एग्रीकल्चर और संबंध वस्तुओं की श्रेणी विभाजन और मानकीकरण, यानी आपको पता है होलमार्क यानी स्टैंडर्ड, मतलब एक मोहर सी लग जाती है जिससे मानकीकरण हो जाता है। जैसे यहाँ पे दे रखा है केंद्रीय श्रेणी नियंत्रण प्रयोगशाला महाराष्ट्र के नागपुर में है, जो ये निर्धारित करती है कि कोई भी फसल है वो अपने सारे पैरामीटर्स पे खड़ी है तो उसको एक प्रकार की सरकार की मोहर लग जाती है, मानकीकरण हो जाता है उसका। ठीक है, ऐसी भंडार क्षमता, अगला पॉइंट जो सरकार के द्वारा कर रखी है कि भंडार क्षमता को बढ़ाने के उद्देश्य से सार्वजनिक सार्वजनिक में भारतीय खाद्य निगम यानी जिसे FCI कहते हैं दोस्तों, यानी भंडार क्षमता को बढ़ाना, और केंद्रीय गोदाम निगम आदि की स्थापना की गई है, जिससे किसानों की फसल ना खराब हो सके दोस्तों। क्योंकि फसल खराब इसलिए होती है क्योंकि उसके भंडारण की सही सुविधा नहीं होती है। तो राष्ट्रीय स्तर पर दो संस्थाएं काम करती है, पहला FCI और दूसरा CWC। ठीक है, न्यूनतम समर्थन मूल्य नीति, जिसके ऊपर पूरा का पूरा विवाद हो रहा है, जिसका अभी पूरा विवाद चल रहा है पूरे भारत में, ठीक है, जिसे MSP कहते हैं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। ठीक है, न्यूनतम समर्थन मूल्य नीति, जिससे दोस्तों किसान को बहुत बड़ा फायदा है, क्योंकि उनको पता रहता है कि कम से कम हमें इतना पैसा तो मिलना ही चाहिए, जिससे बड़े बड़े उद्योगपति या जमींदार या कोई भी उनका शोषण नहीं कर पाते। इसके बाद विपणन सूचना का प्रसार, यानी आप देखते हैं कि आज की डेट में कि बहुत सारे, भले वो दूरदर्शन हो, भले रेडियो हो, न्यूज़पेपर हो, बहुत सारे सरकार, केंद्र सरकार या ग्रामीण सरकार या फिर राज्य सरकार विज्ञापन निकालती है, जिससे एग्रीकल्चर मार्केटिंग की इंफॉर्मेशन किसानों तक पहुंचे, जिससे उनको उनका मूल्य अपनी फसल का क्या मिल सके, उचित मूल्य मिल सके। उचित मूल्य दिलाना सरकार का सर्वप्रथम कार्य होता है दोस्तों। अब हम बात करते हैं कृषि विपणन में क्या क्या सुधार किए हैं सरकार के द्वारा, उसको समझने के बाद कि विविधीकरण क्या होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई विविधीकरण, क्योंकि ये भारत में ग्रामीण विकास को प्राप्त करने में मील का पत्थर साबित हुआ है। कि कृषि तो ग्रामीण विकास का सबसे महत्वपूर्ण कारक है, परंतु दोस्तों कृषि के साथ साथ कुछ ऐसी क्रियाएं भी हैं जो एक किसान की आय में वृद्धि करने में बहुत ही ज्यादा सहायक है, जो कि गैर कृषि क्रियाएं कहलाती हैं दोस्तों। जो विविधीकरण यानी कृषि तो आप कर रहे हो और कृषि के साथ साथ और भी कुछ एक्टिविटीज कर रहे हो, यानी आप विविधीकरण ला रहे हो अपनी कृषि में। इसे समझना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है कि कृषि क्षेत्र में बढ़ती हुई श्रम शक्ति के एक बड़े हिस्से के अन्य और कृषि क्षेत्रों में वैकल्पिक रोजगार में अवसर ढूंढने की प्रक्रिया को विविधीकरण कहते हैं। यानी मतलब क्या, आप जानते हैं कि भारत की जो अधिकांश जनता है जो गांव में वास करती है, उनके सामने सिर्फ एकमात्र साधन होता है रोजगार का, वो है कृषि। बट कृषि के अलावा यानी वैकल्पिक रोजगार, यानी कृषि के अलावा वो रोजगार ढूंढने की जो भी प्रक्रिया है उसे ही दोस्तों हम क्या कहते हैं, विविधीकरण कहते हैं। इसके दो पहलू हैं दोस्तों, आप देखिए बहुत इजी तरीके से मैं आपको समझाऊंगा। पहला है हमारा फसलों के उत्पादन का विविधीकरण, यानी जो हमारी फसलें हैं, ठीक है, जैसे कि आप गेहूं बो रहे हो, जैसे कि आप चावल बो रहे हो, या जौ बो रहे हो, या गन्ना बो रहे हो, आप एक फसल ना बोकर आप बहु फसल बोए, यानी गन्ने के साइड में आपने पुदीना भी लगा दिया, या मान लीजिए कोई भी, मुझे इतना ज्ञान नहीं है क्योंकि मैंने कभी किसानी नहीं की है, पर जो किसानी करता है वो जानता है कि एक फसल ऐसी लगाओ जिसको पानी की कम आवश्यकता और एक को ज्यादा हो, तो मतलब इससे फायदा होता है। तो यहाँ पे देख ले, इसके अंतर्गत एक फसल की बजाय बहु फसल के उत्पादन को बढ़ावा दिया जाता है। अब देखिए फसल में अगर आपको समझा दूं, मैंने बताया था एक खास किस्म के पौधे को एक बहुत बड़े क्षेत्र में उगाना, जैसे आपने देखा होगा खेत में पूरे में गन्ना लगा हुआ है तो वो फसल है। एक गन्ने का पौधा लगा दिया और उसे आप कह रहे हो फसल है, ऐसा मत समझ लेना, मतलब बहुत सारे गन्ने लगे होंगे तब वो फसल कहलाएगा, ठीक है। अब इसके भी दो लाभ हैं। अब इससे क्या हो जाते हैं, दो लाभ है। मानसून की कमी के कारण, मानसून की कमी के कारण होने वाले खेतों के जोखिम को क्या होता है, कम होता है। अब देखिए, क्योंकि आप जानते हैं कि जो वर्षा चक्र है, जो इंद्रदेव महाराज हैं, वो आप जानते हैं कि जब जब वर्षा की जरूरत नहीं होती है तब तो वर्षा देते हैं, पर जब वर्षा की जरूरत होती है तो वर्षा गायब होती है, क्योंकि सावन से पहले बादल बरसते हैं, सावन के बाद बरसते हैं, पर सावन में नहीं बरसते, क्योंकि आप जानते हैं कि जितना पोल्यूशन मानव के द्वारा इस धरातल पर बढ़ता जा रहा है, उससे हमारा वर्षा चक्र भी प्रभावित हुआ है दोस्तों, जिसका सीधा सीधा सा संबंध हमारी कृषि के साथ है। कृषि पूरी तरीके से हमारी वर्षा पे निर्भर करती है। भारतीय कृषि की एक विशेषता है या एक सीमा है कि हमारी कृषि जो है वर्षा पे निर्भर करती है, और वर्षा के जोखिम को कम करने के लिए फसलों के उत्पादन का विविधीकरण करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर एक फसल खराब भी हो जाए तो एक आधी फसल बच जाए दोस्तों, जिससे किसान को आर्थिक नुकसान कम हो। मेरी बात समझ रहे हैं? तो फसलों के उत्पादन का जो विविधीकरण है ना, वो अत्यंत आवश्यक है किसान के आर्थिक जोखिम को कम करने के लिए, जो कि मैं इसे काफी इंपॉर्टेंट मानता हूं। ये खेतों के व्यापारीकरण को बढ़ावा देती है। जैसे मतलब दोस्तों, पहले हमारे देश में यानी भारत में केवल और केवल जो खेती की जाती थी वो निर्वाह खेती होती थी, यानी अपना परिवार का पेट चल जाए और थोड़ा बहुत जो बचता है अनाज उसे बेच के कुछ और ज़रूरतों को पूरा किया जा सके, इसी का नाम खेती होता था। परंतु जब अंग्रेज भारत में आए तो उन्होंने नील की खेती, अफीम की खेती, चाय की खेती, कॉफ़ी की खेती भी कराई, यानी नकदी वाली खेती कराई जिससे तुरंत नगद पैसा मिलता है। नकदी खेती भी आप, नकदी फसल भी आप उन्हें कहते हैं। तो कृषि में यानी फसलों में जब उत्पादन का विविधीकरण आ जाता है, जब एक किसान एक से ज़्यादा प्रकार की फसलों को बोता है तो वो अपनी फसल को मार्केट में बेचता है। अब उसका उद्देश्य केवल अपने परिवार का पालन पोषण नहीं करना, केवल उनकी ज़रूरतें पूरी नहीं करना, मतलब आर्थिक लाभ कमाना अब उसका उद्देश्य बन जाता है। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि जब तक एक किसान अपनी कृषि को केवल निर्वाह कृषि की दृष्टि से देखेगा तो उसका कभी भी आर्थिक विकास नहीं हो पाएगा। दोस्तों, I think आपको ये बात क्लियर हुई होगी। अब बात करते हैं जो कि सेकंड पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उत्पादन गतिविधियों अथवा रोजगार का विविधीकरण। रोजगार का विविधीकरण, उत्पादन गतिविधियों अथवा रोजगार का विविधीकरण मतलब क्या हो गया? देखिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि किसान जो हैं, किसान भाई, वो गुप्त बेरोजगारी या छुपी बेरोजगारी या मौसमी बेरोजगारी का बहुत बड़ा सामना करते हैं। जब उनके पास 6 महीने काम नहीं होता तो वो और कौन सी एक्टिविटीज करें जिनसे उनके आर्थिक उद्देश्य पूरे हों, तो उनमें आ जाती है उसका रोजगार का भी विविधीकरण है। इसमें श्रम शक्ति को कृषि क्षेत्र से हटाकर गैर कृषि कार्यों जैसे पशुपालन बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मुर्गी पाल ली, भेड़ पाल ली, बकरे पाल लिए, सुअर पाल लिए, कोई भी ऐसा पशु जो आर्थिक उद्देश्य के मत्स्य मतलब मछली पालन बहुत बड़ा बिजनेस है दोस्तों। मछली पालन एक बहुत बड़ा बिजनेस है। मुर्गी पालन हो गया, मधुमक्खी पालन हो गया, ये सभी आप समझ सकते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि किसान को ये छिपी बेरोजगारी और मौसमी बेरोजगारी से बचाने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। और कृषि से तो उसको एक आर्थिक सोर्स बनता है और ये कृषि के अलावा सोर्स बन जाता है जिससे किसान का आर्थिक विकास होता है और देश में भी आर्थिक समृद्धि दर बढ़ती है, जिससे आर्थिक विकास में भी वृद्धि होती है। तो I hope आपको ये चीज क्लियर हुई है। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, जैसे कि बागवानी। बागवानी का मतलब क्या होता है? देखिए, एक होती है फसल, एक होती है कृषि, एक होती है बागवानी। बागवानी जैसे आम के पेड़ लगा दिए आपने, ठीक है, आपने कोई पेड़ लगा रखे हैं, आम के पेड़ लगा रखे हैं, संतरे के पेड़ लगा रखे हैं, अनार के पेड़ लगा रखे हैं, फल में आप बिजनेस कर रहे हैं तो फल को बोलते हैं बागवानी। जैसे कोई फूल लगा रखे हैं आपने, कमल के फूल, बहुत सारे फूल, उसे हम बागवानी कहते हैं दोस्तों, बागवानी। तो ये भी एक अल्टरनेट सोर्स है, मतलब जो जिससे कृषि का क्या होता है, विविधीकरण आता है। क्योंकि देखिए कृषि के साथ कर सकते हैं आप अपनी कृषि भी कर रहे हैं, आप पशु भी पाल रहे हैं, आप मछली भी पाल रहे हैं, आपने बागवानी भी कर रखी है, तो आपके पास दो व्यवसाय हो गए, जिससे आपकी कृषि में डाइवर्सिटी आ गई, यानी विविधीकरण आ गया दोस्तों। I hope आप मेरी बात समझ पा रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं, मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल देता हूं जिससे ये बात कुछ और ज्यादा क्लियर हो। जैसे ग्रामीण जनसंख्या के लिए रोजगार के गैर कृषि क्षेत्र कौन कौन से, जैसे मैंने आपको बताया पशुपालन हो गया, मछली पालन हो गया, मुर्गी पालन हो गया, मधुमक्खी पालन हो गया, बागवानी हो गई, या कुटीर या लघु उद्योग हो गए। तो ये वो सारी की सारी गतिविधियां हैं जो एक किसान अपनी खेती के साथ साथ यानी अपनी फसल के साथ साथ कर सकता है, जिससे उसके आर्थिक संपत्ति में क्या होगी, वृद्धि होगी और उसके पास धन की बहुलता होती जाएगी और वो आर्थिक उद्देश्य को प्राप्त कर पाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों कि जैविक कृषि क्या होती है और जैविक कृषि के क्या लाभ हैं। देखिए, जैविक कृषि का मतलब आप सीधा सीधा ये समझ लीजिए कि जब आप किसी भी फसल में रसायनों का प्रयोग नहीं करते हैं, रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग नहीं करते हैं, जो भौतिक प्रयोगशाला में या जो जैविक प्रयोगशाला में बनती हैं, जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। अगर हम ऐसी खाद का प्रयोग करते हैं जो पशु के वेस्ट से बना हो, एनिमल वेस्ट हो या फिर प्लांट वेस्ट से बना हो, जो प्राकृतिक रूप से खाद बनी हो, जो कि स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होती है, उसे ही हम कहते हैं जैविक कृषि, जिसे ऑर्गेनिक फार्मिंग भी कहते हैं। ऑर्गेनिक फार्मिंग, ऑर्गेनिक इसलिए कहा जाता है दोस्तों क्योंकि इसमें जो खाद का प्रयोग किया जाता है वो किसी पशु या फिर किसी पादप यानी प्लांट से होता है, जो कि संजीव प्राणी होते हैं दोस्तों।
बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जैविक कृषि, ठीक है। अब यहाँ पे मैं पढ़ देता हूँ आपको कि जैविक कृषि क्या होती है। बहुत ही सिंपल कि जैविक कृषि खेती की वह पद्धति है यानी तरीका है जिसमें खेतों के लिए जैविक खाद, देखिए जैविक खाद सबसे मेन, जैविक खाद जो मुख्यतः, देखिए सबसे मेन बात, जो मुख्य रूप से पशु खाद या हरी खाद कहलाती है। पशु खाद यानी जैसे गोबर हो गया, ठीक है, उससे बनी हूँ। जैसे हरी खाद का मतलब जो कि कोई प्लांट है उसके वेस्टेज से बना हो, पत्तों से, मेरी बात समझ रहे हो। तो ये होती है जैविक खाद। और जैविक खाद के माध्यम से जो कृषि की जाती है उसी तरीके को हम कहते हैं जैविक कृषि, जो कि स्वास्थ्य के लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा लाभप्रद होती है। आप ये मेरी बात को समझें। इसके अंतर्गत रासायनिक उर्वरक यानी जो लैबोरेटरी में बनते हैं, जो रसायन होते हैं, के प्रयोग को हतोत्साहित किया जाता है, यानी उससे इसका प्रयोग नहीं किया जाता करते हैं। जैविक खाद के प्रयोग पर बल दिया जाता है, क्योंकि दोस्तों रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग करके भले फसल हमारी जल्दी तैयार हो जाती है, परंतु दोस्तों वो जीवन चक्र के लिए और परितंत्र के लिए या कहें कि स्वास्थ्य के लिए तो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होती हैं। क्योंकि आप ये बात जानते हैं कि रसायन आखिर रसायन होते हैं जो लैबोरेटरी में बने होते हैं, उनकी कुछ सीमाएं भी होती हैं, यानी उनमें उनके कुछ बुरे परिणाम भी होते हैं। बट जैविक खाद जो होती है उसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। मेरी बात को समझिए। और जितने भी लोग हैं वो जैविक कृषि को ही पसंद करते हैं। ये खेत करने की वह पद्धति है जो पर्यावरण के संतुलन को पुनः स्थापित करके उसका संरक्षण व संवर्धन करती है। मैंने आपको पहले ही बताया कि आपकी जो खेत है उसकी जो मृदा है उसमें उर्वरा शक्ति बनाए रखने के लिए आपको जैविक खाद का ही प्रयोग करना चाहिए। और जैविक खाद न केवल मानव के लिए बल्कि पूरे पर्यावरण के लिए अमृत का कार्य करती है दोस्तों। इसलिए जैविक कृषि को बढ़ावा देना चाहिए मेरी नज़र में, ठीक है, क्योंकि पर्यावरण की दृष्टि से ये बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती है। जैविक कृषि के लाभ आपको वैसे मैंने कितने सारे लाभ तो वैसे ही बता दिए कि जैविक खादों के प्रयोग से, जो जैविक खाद है उसके प्रयोग से मृदा का जैविक स्तर बढ़ता है और मृदा काफी उपजाऊ बन जाती है। यहाँ पे मृदा का मतलब है मिट्टी, आपके खेत की मिट्टी को मृदा कहते हैं दोस्तों। और मृदा जो जैविक खाद होती है, जो waste of animals and plant से बनती है, वो मृदा को जैविक स्तर बढ़ाती है। उसमें क्या बनाती है? जैविक स्तर बढ़ाती है, जिससे मृदा की जो उपजाऊ शक्ति होती है ना, उसमें वृद्धि हो जाती है। तो I hope आपको ये चीज समझ में आई है। अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट देखिए इसका कि जैविक खाद पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक खनिज पदार्थ प्रदान करती है, जो मृदा में मौजूद सूक्ष्म जीवों द्वारा पौधों को मिलते हैं, जिससे पौधे स्वस्थ बनते हैं और उत्पादन बढ़ता है। जैसे जैविक खाद क्या है, देखिए जो पौधे होते हैं उन्हें क्या चाहिए, पानी चाहिए, वो तो आप सिंचाई के माध्यम से दे दोगे, परंतु उनको साथ में दोस्तों खनिज भी चाहिए। खनिज मतलब मैग्नीशियम, पोटेशियम, जितने भी रसायन होते हैं, पर वो प्राकृतिक रूप में जो होते हैं, जो प्राकृतिक रूप में पाए जाते हैं, ना कि लेबोरेटरी में बने हुए हो, तो उन्हें हम खनिज कहते हैं। जैसे आयरन हो गया, लोहा हो गया, इनकी आवश्यकता, क्योंकि पानी तो किसान की सिंचाई के माध्यम से दे देता है, परंतु उसे खनिज देने हैं तो उसको क्या देने हैं, जैविक खाद देने हैं, क्योंकि जैविक खाद में खनिजों की जो मात्रा होती है ना, वो ज़्यादा होती है, जिसमें सूक्ष्म जीव भी होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी होते हैं, जो पौधों को स्वस्थ बनाने में और उत्पादन को बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा क्या करते हैं, सहायता प्रदान करते हैं। तो जैविक खाद दोस्तों पौधों के खनिज के स्तर को बढ़ाती है, जिससे पौधे जल्दी ग्रो करते हैं और साथ में दोस्तों पौधे स्वस्थ होते हैं। और जब हम उनका सेवन करते हैं तो हमारा भी स्वास्थ्य क्या होता है, अच्छा रहता है। दोस्तों रासायनिक खादों के मुकाबले जैविक खाद सस्ते और टिकाऊ होते हैं। पहली बात तो देखिए, जल्दी मतलब सस्ते होते हैं। किसान वैसे ही गरीब है, वो रासायनिक उर्वरकों का वैसे ही प्रयोग नहीं कर सकता क्योंकि वो महंगे होते हैं। वो तो बड़े बड़े उद्योगपति जो हैं, बड़े बड़े जो होलसेलर्स हैं, वो अपनी फसल को जल्दी पकाने के चक्कर में और मोटा पैसा छापने के चक्कर में वो करते हैं इसका प्रयोग। तो पर जो गरीब किसान है वो हमेशा जैविक कृषि को ही, जैविक खाद को ही महत्व देगा, क्योंकि भैया वो सस्ते होते हैं। सबसे बड़ी बात है सस्ता, सस्ता है तो भाई सिंपल से आता है और टिकाऊ है, सबसे मेन सस्ता और बढ़िया, इससे ज्यादा और क्या चाहिए दोस्तों।
नेक्स्ट है, जैविक खादों के प्रयोग से हमें पौष्टिक व स्वस्थ पर वर्धन योजना प्राप्त होता है। यानी जैविक खादों के प्रयोग से हमें पौष्टिक व स्वास्थ्यवर्धन भोजन प्राप्त होता है। मैंने आपको बता ही दिया कि एक तो वो टेस्टी भी होगा और मतलब हेल्थफुल भी होगा, यानी उसको खाने से एक तो हमें हमारी जीभ को स्वाद भी महसूस होगा और साथ में दोस्तों आप ये समझ सकते हैं कि उससे हमारा स्वास्थ्य भी बेहतर बनेगा और इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। ठीक है, जैविक खाद पर्यावरण मिश्र होते हैं, मित्र होते हैं, ये मित्र होगा, इसमें रासायनिक प्रदूषण नहीं फैलता। यानी जैविक खाद जो होते हैं दोस्तों वो पर्यावरण के लिए अति आवश्यक और महत्वपूर्ण और सहायक माने जाते हैं, यानी दोस्त होते हैं ना कि दुश्मन होते हैं। जबकि रासायनिक उर्वरक एक तरीके से पर्यावरण के लिए प्रदूषण का काम करते हैं, तो वो दुश्मन है, एनिमी है वो। छोटे और सीमांत किसानों के लिए सस्ती प्रक्रिया है। मैंने आपको बता दिया ना कि भारत में अधिकांश जो किसान है वो छोटे और सीमांत किसान है, तो उनके पास धन की कमी होती है, तो उन्हें अपनी फसल को खनिज प्रदान करने के लिए, मिनरल्स देने के लिए खाद का प्रयोग करना पड़ता है और जैविक खाद उनके पास एक बहुत ही सस्ता और बढ़िया विकल्प होता है। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है, ये भी आप इसका एक लाभ समझ सकते हैं। इसके बाद ये पद्धति धारणीय कृषि पर को बढ़ावा देती है। धारणीय कृषि, अब देखिए धारणीय कृषि का मतलब होता है धारणीय विकास। पहले आप समझिए, धारणीय विकास एक ऐसा विकास है जिसके अनुसार वर्तमान जो पीढ़ी है उसकी जरूरतों को भी पूरा किया जाए, परंतु उनकी जरूरतों को पूरा करने के साथ साथ जो आने वाली पीढ़ियां हैं उनकी आवश्यकताओं का भी ध्यान रखा जाए। यानी भविष्य में आने वाली पीढ़ियों की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए वर्तमान पीढ़ी की जरूरतों को पूरा करने को हम धारणीय विकास कहते हैं दोस्तों। और धारणीय कृषि का मतलब कि धारणीय कृषि को बढ़ावा देती है, मतलब इससे हमारी जो मिट्टी है, जो हमारी मृदा है, उसकी उपजाऊ शक्ति क्या होती है, बनी रहती है, जिससे आने वाली पीढ़ियां भी इस पे खेती करके अपने लिए अनाज और अन्य आवश्यक चीजों का उत्पादन कर पाएगी। तो इससे क्या है, हमारी वर्तमान स्थिति, हमारी वर्तमान जरूरतें भी पूरी हो रही है और भावी पीढ़ी की भी जरूरतें पूरी होगी। तो जैविक खाद आम के आम और गुठलियों के दाम है दोस्तों हमारे लिए। एक तो हमारी वर्तमान पीढ़ी की भी आवश्यकता पूरी कर दी और भावी पीढ़ी की आवश्यकता को नुकसान भी नहीं कर दी। तो ये देखिए ना कितना फायदा है, सस्ती है। पता नहीं क्यों रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग करते हैं। कुछ होते हैं लोग जो मोटे पेट वाले होते हैं, जो जिनका उपदेश ही एक ही होता है कि बस पैसा बनाना, पैसा बनाना, पैसा बनाना, भले इससे किसी की जान जाती है तो जाए। मेरा ये मानना है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि थोड़ा बहुत तो भगवान से डरना चाहिए और जो व्यक्ति भगवान से डरता है ना दोस्तों, वो कभी भी ऐसा काम नहीं करेगा जिससे दूसरे का हित हो। ये मेरा विचार है दोस्तों। अगर आप सहमत हैं तो वीडियो को लाइक करके जरूर मुझे मोटिवेट करें। तो जैविक खेती श्रम प्रधान तकनीक पर आधारित है, क्योंकि जैविक खाद को बनाने के लिए हमारे देश के जो किसान हैं या जो मजदूर वर्ग हैं उनको रोजगार मिल जाता है, उनका ये रोजगार बन जाता है कि उनका काम ही है जैविक खाद बनाना। तो इससे देश में फैली बेरोजगारी की भी समस्या का क्या होता है, समाधान होता है, जो कि देश में आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है दोस्तों। I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। ये आपका चैप्टर खत्म है और मैं आपके लिए नेक्स्ट चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट करूंगा। मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।